जिस तरीके से मैं इस मटन को बना रहा हूँ, मैं इस चीज़ की गारंटी लेता हूँ, अगर आपने भी मेरे तरीके से मटन बनाया तो आपकी लार एक बार कुकर में ज़रूर गिर जाएगी। बस इस वीडियो में आप स्टेप बाय स्टेप वीडियो को फॉलो करते जाना और जो जो इंग्रेडिएंट जो जो मसाले मैंने यूज़ किए हैं, वही वही डालना। और एक और बात आपको याद रखनी है कि जब आप मटन के पीस लेके आओ तो पीस में गोल पीस होने चाहिए और चाप का पीस होना चाहिए और अपनी तरफ़ से आप फेवरेट जो भी पीस है वो ले सकते हैं, जैसे तेल वगैरह या कलेजी गुर्दा आप जो भी खाते हैं वो ले सकते हैं। आप भी एक बार ज़रूर इस तरीके से ट्राई करना। और एक बात का आपको ज़रूर ध्यान रखना है कि जब आप मसाले डालें तो हर पाँच मिनट में मीडियम फ्लेम पर थोड़ा थोड़ा पानी डालकर मसाले को पंद्रह से बीस मिनट तक भुनना है, जिसके बाद मटन और मसाले का फ्लेवर ऐसा आएगा उसके अंदर, जिसकी खुशबू मात्र से ही आप एकदम पागल हो जाओगे और सोचोगे कि अभी निकाल के खा लूँ, लेकिन उस वक्त वो कच्चा होगा। तो बस फिर 20-25 मिनट बाद मसाला भुनते ही भुनते मसाले की थिकनेस एकदम गाढ़ी हो जाएगी। बस उसी वक्त आपको अपनी ग्रेवी के अनुसार मतलब कि जितनी आप ग्रेवी पतली या मोटी खाते हो, उसके अकॉर्डिंग उसमें उतना पानी डाल लेना और कम से कम कुकर में सात सीटी लगाना। उसके बाद आप देखना कि आपका मटन कितना ज़्यादा बढ़िया बना होगा। आप कलर से ही अंदाज़ा लगा सकते हो कि मटन कितना टेस्टी होने वाला है। तो अब बताइए गाइस आपको वीडियो कैसी लगी? अगर अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक कर देना और हमें यूट्यूब फेसबुक पर आप हमें फॉलो कर सकते हैं। Thanks for watching, bye.